गाइस मुझे इस भाई का कमेंट आ रहा था कि सर मेरे पास दो खरगोश हैं, मैं लकड़ी की बड़ी पेटी में रखता हूँ, चलेगा? पेटी तो छोटे छोटे बॉक्स के जैसी है, मतलब बड़ी है, साइड में छोटे छोटे बॉक्स के जैसा है, चलेगा? प्लीज रिप्लाई ऑन कमेंट। और रैबिट को खुला छोड़ना चाहिए या पिंजरे में रखूं तो चलेगा? Rabbit का घर कब कब साफ करें, प्लीज रिप्लाई मी। तो गाइज आज हम लोग इस वीडियो में इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं कि खरगोश को लकड़ी के केज में रखना चाहिए या नहीं, और अगर रखना चाहिए तो कितने बड़े केज या पिंजरे में, और खरगोश का घर या केज दिन में कब कब और कितनी बार साफ करना चाहिए। तो गाइज अगर आप भी एक पेट रैबिट लवर हैं और आप भी हमेशा अपने खरगोश को, अपने प्यारे बेबी बनी को हेल्दी रखना चाहते हैं, साफ सुथरा रखना चाहते हैं, हैप्पी रखना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइज मैं खरगोश से संबंधित नई नई वीडियोज ही बनाता हूं और आपको हमेशा यहां कुछ न कुछ नई इन्फॉर्मेशन जरूर मिलेगी जो आपके रैबिट को मैनेज करने में काफ़ी हेल्प करेगी। तो चलिए गाइज ज़्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइज खरगोश को लकड़ी के केज या पिंजरे में रखना चाहिए या फिर लोहे के केज या पिंजरे में या फिर रूम के अंदर खुले में? तो इसका आंसर है आप चाहे लकड़ी का केज हो या फिर लोहे का केज या पिंजरा या रूम का खुला हुआ जगह, आप अपने रैबिट को सब जगह रख सकते हैं। बस आपको इस बात का हमेशा ध्यान रखना है कि आप उसे जहां भी रखें उस केज या पिंजरे में पर्याप्त जगह हो जिससे रैबिट उसके अंदर आराम से पैर लंबे करके सो सके और खरगोश को केज या पिंजरे के अंदर बैठने और सोने में जरा भी तकलीफ या दिक्कत ना हो। और अगर गर्मी का मौसम हो तो वहाँ खुली हवा भी आराम से आ जा सके, क्योंकि अगर लकड़ी का केज या पिंजरा होगा तो उसके अंदर हवा ना आने की वजह से खरगोश को गर्मी बहुत ज़्यादा लगेगी। और अगर ठंडी का मौसम है तब आप उसी हिसाब से उसका केज या पिंजरा तैयार करें जिससे उसे ठंड भी बहुत ज़्यादा ना लगने पाए। यानी कहने का मतलब है कि आप मौसम के हिसाब से अपने रैबिट को चाहे केज हो या लकड़ी का बना बनाया घर, उसी हिसाब से रखें। और गाइस जब बात करते हैं कि खरगोश को हमेशा केज या पिंजरे में ही रखना चाहिए या फिर उसे खुले में भी रखना चाहिए और खुले में कितने देर तक रखना है, तो गाइस आप अपने खरगोश को जितना भी चाहें केज या पिंजरे से खुले में बाहर रख सकते हैं। और अगर आप अपने रैबिट को खुले में कम और पिंजरे या केज में ज़्यादा रखेंगे तब उसे गैस वगैरह की प्रॉब्लम भी ज़्यादा होने लगेगी और उसी में पड़े पड़े रहकर खरगोश बोर हो जाएगा। इसलिए गाइज आप जहाँ तक हो सके अपने रैबिट को ज़्यादा से ज़्यादा खुले में ही रखने की पूरी कोशिश करें, जो आपके रैबिट के लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। और खुला रहने पर खरगोश ज़्यादा एक्टिव और अपने आप को हैप्पी फील करते हैं और हमेशा खुश रहते हैं। बस आपको अपने खरगोश को खुला रखने पर हमेशा इस बात का ध्यान रखना है कि वहाँ किसी शिकारी जानवर का आना जाना ना हो, वरना आपके प्यारे बेबी बनी की जान भी जा सकती है। इसलिए खुला रखने पर आप उसकी सिक्योरिटी का ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें। और गाइस जब बात करते हैं कि खरगोश का घर यानी केज या पिंजरा आप जहां भी उसे रखते हैं उस जगह को दिन में कितनी बार साफ करना चाहिए? तो गाइज वैसे तो कम से कम आपको खरगोश के रहने की जगह को दिन में कम से कम 2 बार अच्छी तरह से साफ करना जरूरी है, सुबह और शाम। लेकिन अगर आप 3 या 4 बार या फिर इससे भी ज़्यादा साफ सफाई करते हैं तो और भी ज़्यादा बेटर रहेगा। और गाइज आप अपने रैबिट को रखने के स्थान को जहां तक हो सके सूखा ही रखें, वहां गीलापन बिल्कुल भी ना रहने दें, जिससे आपकी रैबिट की बॉडी में जरा भी गंदगी वगैरह नहीं चिपकेगी और आपका खरगोश हमेशा साफ सुथरा ही दिखेगा। और आप उसे जो भी खाने पीने के लिए दें उसे अच्छी तरह से साफ पानी से धोकर ही दें, जिससे उसे खाने के बाद आपके रैबिट को जरा भी प्रॉब्लम ना हो। अगर आप इसी तरीके से उसके घर को साफ करते हैं और रखते हैं तब आपके खरगोश के बाल वगैरह झड़ने की समस्या या उसे इन्फेक्शन वगैरह होना बिल्कुल ना के बराबर हो जाएगा। तो गाइज I hope कि अब आपका सारा कंफ्यूजन दूर हो गया होगा और ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो गाइज अगर वीडियो से आपको जरा भी नॉलेज मिला हो तो एक लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वो भी कर लीजिए, क्योंकि आपको हमेशा यहाँ खरगोश के बारे में कुछ ना कुछ नई जानकारी जरूर मिलेगी जो आपको आपके रैबिट को मैनेज करने में काफ़ी हेल्प करेगी और आप अपने खरगोश को अच्छी तरह से रख भी पाएंगे। तो चलिए गाइज मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।